नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने न्यूज़ पे व्यूज़ करेंगे तो आज है तीन मार्च और रात के दस बज के चालीस मिनट हो रहा है। मार्केट ऑफ है, कल मार्केट ओपन होगा तो vodafone idea के अंदर जो बोर्ड के अंदर मीटिंग हुई उसमें अप्रूवल मिला फंड रेज करने के लिए। तो कल के दिन vodafone idea में फिर से तेज़ी देखने को मिलेगी। तेज़ी की वजह है कि vodafone idea ने फंड अप्रूव करा है उसके बोर्ड मीटिंग ने। आप देख सकते हो vodafone idea गेट चार हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का फंड इरेज हुआ वो फ्रॉम vodafone पीएलसी के द्वारा और Aditya Birla group fund raise करेगा दस हज़ार करोड़ रुपए का। तो आप देख सकते हो टोटल फंड रेज की बात हुई है चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की। तो चार हज़ार पाँच सौ करोड़ का फंड रेज तो करेगा vodafone पीएलसी। तो आदित्य दो ग्रुप हैं, आदित्य बिरला ग्रुप, तो वो फंड इरेज करेगा दस हज़ार करोड़ रुपए का। क्यों? देखिए ये आज बोर्ड मीटिंग में अप्रूवल हुआ है, देख सकते हैं आप। टोटल फंड रेज हुआ है चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का। तो पहला फंड रेज होने वाला साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए का, तो वो, वो vodafone पीएलसी, vodafone पीएलसी के द्वारा रेज होगा। सेकेंडली दस हज़ार करोड़ का फंड रेज होगा आदित्य बिरला ग्रुप के द्वारा। अब इसके अंदर क्या होने वाला है, vodafone पीएलसी ने रिसेंटली ने अपनी 2.4% स्टेक बेची थी इंडस टावर के अंदर से, ठीक है, तो बल्क डील के द्वारा। तो सेकंड अब vodafone पीएलसी अपनी फिर से द्वारा अपनी स्टेक बेचने जा रहा है किसके अंदर से, इंडस टावर के अंदर से। तो वो, वो डील होने जा रही है भारती एयरटेल के साथ। तो इसमें जो स्टेक अब बेचने वाला है वो बेचने वाला है फोर पॉइंट सेवन परसेंट की जो स्टेक है इंडस टावर में वो उसकी सेल करने जा रहा है। तो वो टोटल देखिए पहली जो सेल हुई थी इनकी एक हज़ार चार सौ बयालीस करोड़ रुपए की, अब दूसरी जो सेल हुई है उसका अनुमान लगाया जा रहा है तीन हज़ार से लेकर साढ़े तीन हज़ार के बीच में, ठीक है ना। जो vodafone पीएलसी अपनी स्टेक बेचेगा इंडस टावर के अंदर से चार पॉइंट सात परसेंट की, तो वो भारती एयरटेल के अंदर डील मर्जर होने वाली है। तो एक ये न्यूज़ निकल के आ गई। तो टोटल vodafone ग्रुप के अंदर जो टोटल स्टेक है आदित्य बिरला ग्रुप की स्टेक है इसमें सत्ताईस पॉइंट छियासठ परसेंट की और vodafone पीएलसी की स्टेक है चौवालीस पॉइंट उनतालीस परसेंट की। तो अब कंपनी ने डिक्लेयर कर दिया कि भैया हम ऐसे ऐसे करके अपना फंड इरेज कर रहे हैं। तो फंड इरेज करने का मतलब क्या, कंपनी सर्वाइव करना चाहती है, आगे भी कंपनी इस चीज़ को मेंटेन रखना चाहती है, तो इसलिए फंड धीरे धीरे इरेज करे। और Vodafone Idea has been trying to raise, अब जो बोर्ड मीटिंग के द्वारा मीटिंग में अप्रूवल मिली है वो मिली है टोटल पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का फंड इरेज होने वाला है, more than year now an analyst call. तो दिसंबर के क्वार्टर थ्री के क्वार्टर फोर का जब रिजल्ट आएगा तो उसके अंदर आप धीरे धीरे आप देखेंगे ये पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए के फंड इरेज करने की बात और कर रहे हैं एमडी एंड सीईओ रविंदर ठक्कर के द्वारा, ठीक है ना। उन्होंने बोला है कि हम पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का फंड इरेज और करेंगे। अब देखिए इसके अंदर क्या है कि जो स्पेक्ट्रम के ड्यूज है, एजीआर के ड्यूज है, उसको कंपनी धीरे धीरे पेड करना चाहती है। इसलिए देखिए government has largest share holder in VLC. अब गवर्नमेंट की इसके अंदर शेयर होल्डिंग हो गई है अड़तीस पॉइंट पाँच परसेंट की हो गई है फोर ईयर के पीरियड के लिए।
अब इसके अंदर क्या देखने को मिल रहा है हमारे को, अब देखिए एजीआर टोटल था अट्ठावन हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए का एजीआर ड्यूज बची है, तो उसमें से कंपनी ने अभी तक पेड करा, हमारे कंपनी ने पेड किया सात हज़ार पाँच आठ सौ चौवन करोड़ रुपए पेड करा है। तो इनको मॉनिटोरियम का जो टाइम मिला है, तो मॉनिटोरियम के टाइम के अंदर इन्हों को क्या मिला है, पंद्रह हज़ार रुपये स्पेक्ट्रम के देने इनको और नौ हज़ार करोड़ इनको एजीआर के ड्यूज देना, टोटल इनको देना है छियानवे करोड़ रुपये चार साल के अंदर जो मॉनिटोरियम इनको मिला है ना गवर्नमेंट के द्वारा, जो एनुअली इंस्टॉलमेंट मिली है इनको देने के लिए रिलीफ पैक के अकॉर्डिंग, वो टोटल अमाउंट मिला है इनको पंद्रह हज़ार करोड़ रुपये स्पेक्ट्रम देने हैं इनको और नौ हज़ार करोड़ इनके देने एजीआर ड्यूज़ के, तो टोटल इनको देने अब तक छियानवे हज़ार करोड़ रुपए देने अब चार साल के अंदर जो इनको पीरियड ऑफ टाइम मिला है। तो अब इसमें ये चीज़ का बेनिफिट मिला कंपनी को और कुछ नहीं है। तो बाकी कंपनी ने अभी हाल फिलहाल के चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये फंड रेज की बात करी, ये बहुत अच्छी बात है। कल से यहाँ पे शेयर के अंदर फिर से तेज़ी देखने को मिलेगी आपको, क्योंकि न्यूज़ काफ़ी अच्छी है, company day by day fund raise कर रही है, डे बाय डे कंपनी अपना कर्जा कम कर रही है फाइव जी के लिए और एजीआर ड्यूज़ के लिए, वो सर्वाइव करने के लिए ये जो स्टेक बेचेगा vodafone पीएलसी और आदित्य बिरला ग्रुप जो इसमें स्टेक फंड दस हज़ार करोड़ का फंड डालेगा, वो इसके कर्जे जब खत्म होंगे तो धीरे धीरे कंपनी इंप्रूवमेंट भी करेगी। तो देखते हैं आज के दिन में सर ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा और आगे कैसा रहना उसका समझता थोड़ा थोड़ा। तो देखिए आज के दिन ये मोटा मोटा आपको पाँच पॉइंट चौहत्तर परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ। आज ये ओपन होता दस रुपये सत्तर पैसे पे, हाई मारा इसने ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे का, फिफ्टी टू इसका लो है आज के दिन का दस रुपये पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका सोलह रुपये अस्सी पैसा, फिफ्टी टू है इसका चार रुपये पचपन पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने हमारे को three point seventy six percent return दिया पॉजिटिव में। वन मंथ के अंदर इसने अभी तक माइनस में टू पॉइंट इक्कीस परसेंट रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ के अंदर इसने चौवन बावन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर तो इसने हमारे को अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। तो आप देख सकते हैं छः महीने के पहले भी आपके पास शेयर हुआ था, अभी भी आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। अब यहाँ से और कैसे जाने वाला है, तो देखिए एक सपोर्ट लगा है सर दस रुपये के आसपास। देखिए इस चार्ट पे तो एक अलग ही टेरिटरी में शेयर आ चुका है इस टाइम पे, देख सकते हैं आप एम एस सी डी पे ब्रेकआउट आ चुका है, आर एस आई हमारा फोर्टी नाइन के आसपास फिफ्टी के अब जाने को तैयार बैठा हुआ है। और कल के दिन जो इसमें एक हैमर कैंडल बनी थी और आज के दिन एक अच्छी खासी बुलिश कैंडल बनी है, तो ये तेजी को इंडिकेट कर रहा है। अब इसमें क्या रहने वाला है आपको, देखिए यहाँ एक हर्डल बना है, पहला टारगेट अपना यहाँ पे आने वाला साढ़े ग्यारह रुपये का, साढ़े ग्यारह का लेवल जैसे हिट होगा तो दूसरा टारगेट अपना बारह रुपये का, बारह का लेवल हिट होगा तो तीसरा टारगेट अपना तेरह रुपये, साढ़े तेरह रुपये का। क्योंकि एक हर्डल बने हुए हैं इस बीच में, क्योंकि ये देखिए शेयर अभी भी टू हंड्रेड एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है, R S I M S C D दोनों अप ट्रेंडिंग की तरफ है और अभी भी शेयर के अंदर थोड़ी थोड़ी जैसे जैसे क्रॉस मूविंग होना स्टार्ट होगी तो और तेजी देखने को मिलेगी। जैसे ये ट्वेंटी वन डेज के एवरेज में क्रॉस करेगा उसमें और तेजी देखने को मिलेगी। जल्दी आपको तेरह रुपये के लेवल भी इसमें देखने को मिलेंगे और कल के दिन इसमें इसमें तेजी आपको बेसिकली देखने को मिलेगी जो फंड रेजिंग की अनाउंसमेंट निकल के आई है अभी। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास है तो होल्ड किया, फ्रेश बाइंग करने से तो दस रुपये के स्टॉप लॉस से बाय करिए, जल्दी इसमें तेरह रुपये के लेवल आपको देखने को मिलेंगे। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.